सुप्रभात प्यारे बच्चों, हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। बच्चों, कल हमने एक कहानी पढ़ना शुरू किया था ज्योतिषी गधा, जो कि एक इटली की कहानी है। उसमें एक अल्फांसो नाम का व्यक्ति है, जो एक प्रसिद्ध ज्योतिषी है, और दूसरा व्यक्ति है क्रिस्टियानो, जिसका गधा जो है वो उसको मौसम के खराब होने की सूचना जो है वो दे देता है। तो कल के भाग में हमने पढ़ा कि अल्फांसो जो है वो क्रिस्टियानो की बात नहीं मानता और अपनी फ़सल को एक सुरक्षित जगह पर नहीं ले जाता। तो थोड़ी ही देर में क्रिस्टियानो की कही हुई बात सच होती है और आकाश में बहुत से बादल छाते हैं, हवा चलने लगती है, तेज़ आंधी तूफ़ान आता है और उसकी सारी फ़सल जो है वो बाढ़ में बह जाती है। तो चलिए आज हम इस कहानी का शेष भाग पढ़ते हैं कि आगे क्या हुआ। अपनी अपनी पाठ्य पुस्तक का पेज नंबर सिक्सटी थ्री निकालिए, तिरसठ पेज नंबर। तो चलिए आज हम इसका शेष भाग पढ़ते हैं। अल्फांसो सिर पकड़कर बैठ गया। उसे एक ही बात परेशान कर रही थी कि क्रिस्टियानो को ये सब कैसे पता चला। उसके मन में तो ये बात घर किए हुए थी कि उससे अच्छी और सही भविष्यवाणी कोई कर ही नहीं सकता। जैसे ही मौसम ठीक हुआ, अल्फांसो क्रिस्टियानो के पास गया। उसने पूछा, क्रिस्टियानो, मैं हैरान हूँ कि तुम्हें ये सब कैसे पता चला? क्रिस्टियानो ने सहज भाव से उत्तर दिया, इसमें आश्चर्य की कोई बात नहीं है। ये सब तो मुझे अपने गधे की हरकतों से ही पता चल जाता है। क्या? गधे की हरकतों से? अल्फांसो को विश्वास न हुआ। हाँ भाई, जब भी आंधी तूफ़ान आने वाला होता है, मेरा गधा अपनी पीठ अकड़ा लेता है और पूंछ को पिछली टांगों में दुबका लेता है। इसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं और ये ऐसे कांपने लगता है जैसे तेज़ बुखार चढ़ गया हो। इसके इसी व्यवहार से मुझे पता चल गया और मैं तुम्हें सावधान करने चला गया। तुम तो वैसे भी ज्योतिष के इतने बड़े जानकार हो, तुम्हें तो इस बात पर चकित नहीं होना चाहिए, क्रिस्टियानो ने कहा। अल्फांसो बुत बना खड़ा था। क्रिस्टियानो फिर कहने लगा, भाई इसमें इतना हैरान होने की बात नहीं है। तुम ही बताओ कि मुर्गा हमें कैसे सही सही बता देता है कि भोर हो गई है। समुद्र में आने वाले तूफ़ान की सूचना डॉल्फिन मछलियाँ कैसे आ, पानी पर कूद कूद कर जहाजियों को देती हैं। पता है, पशु पक्षियों की एक छठी इंद्रिय होती है जिससे उन्हें आने वाले खतरे का आभास हो जाता है। तभी तो समुद्री पक्षी तूफ़ान आने से पहले अपने अंडे देने का स्थान छोड़कर चले जाते हैं। यहाँ तक कि हाथी और कुत्तों को भी भूचाल और समुद्री तूफ़ान का आभास हो जाता है। तो क्या मेरा गधा मौसम के बारे में नहीं बता सकता?
अल्फांसो चुपचाप सुनता रहा। मन ही मन में मान गया कि क्रिस्टियानो का गधा उससे अच्छा ज्योतिषी है। तो बच्चों, ये थी हमारी कहानी ज्योतिषी गधा। आज की कक्षा में हम इतना ही पढ़ेंगे। इस वीडियो को आप सुनिए, देखिए और इसके साथ साथ पढ़ने की कोशिश कीजिए ताकि आपका भी पठन कौशल जो है वो बहुत अच्छा हो सके। इसका बाकी का कार्य हम अगली कक्षाओं में करेंगे। धन्यवाद बच्चों।